बहरत में अमीर गरीब के बीच का फासला बढ़ता जा रहा है। और मोटर साइकलों की बिक्री में गिरावटा रही है। करीब 7 फिसीदी की रिटेल मेंगाई दर की वजह से कम आयवर्ग के लोगों को खरीदने में मुश्किल पेशा रही है जो आर्थ विवस्ता के लिए मुसीवत का सबब बन गया है। भारत की आबादी का बड़ा हिस्सा कम आयवर्ग में शामिल है। इस हिसाब से भारत की एक सो चालिस करोड की आबादी में से एक सो पंद्रा करोड लोग इस आयवर्ग के हैं। वहीं मध्यम वर्ग में 6.6 करोड लोग हैं जिनकी रोजाना के इंकम 800-1600 रुपाई है। और 13.5 करोड लोग घरीबी रेखा के नीचे रहते हैं जिनकी रोज के आमदनी 160 रुपाई से कम है। ऐसे में अगर एतनी बड़ी जनसंख्या खरीदारी घटाती रहेगी तो फिर एकॉनोमी में बड़ी गिरावट का खत्रा बढ़ जाएगा। वहीं दूसरी तरफ संपन लोगों के पास पैसो की कोई कमी नहीं है। ये वर्ग किसी समान का इंतजार करने की जगए प्रीमियम तक चुकाने को तैयार है। भारत में अमीर घरीब के बीच बड़ती खाई के संकेत वैसे काफी पहले से मिल रहे थे। चोटी कारों के बड़े बाजार माने जाने वाले भारत में आप चोटी कारों की बिक्री घट गई है और यहाँ पर प्रीमियम कॉमपैक्ट और SUV की बिक्री बढ़ गई है। 12,000 की कीमत तक के बजट फोन यहाँ बिकने कम हो गए हैं। इसी तरह मेंगी वाशिंग मशीन, डबल डोर फ्रेज और बड़े टीवी की डिमांड बढ़ गई है। जबकि वालियम बढ़ाने वाले ग्रामिन बाजार में बिक्ने वाली सस्ती वाशिंग मशीन और बाइक आप बिक्ने कम हो गए हैं। झालियम बाइक आप बिक्वाश हैं।